फिल्म अभिनेत्री महिमा चौधरी यूपी की कानून व्यवस्था की मुरीद हो गई। उन्होंने यूपी में अपराध कम होने की बात कही। प्रदेश में एंटी रोमियो स्क्वाड अच्छा काम कर रही है। काफी हद तक महिलाओं के साथ हो रहे अपराधों को रोकने में कामयाब भी हुई है। दरअसल महिमा चौधरी ने ये सारी बातें तब कही जब वो गोरखपुर क्लब में आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी। इस दौरान उन्होंने एसिड अटैक पीड़ितों से बात की और उनके जीवन जीने के जज्बे को सम्मानित भी किया। महिमा चौधरी का कहना है कि इस कार्यक्रम में ऊर्जा कर्मयोगी सम्मान दो हज़ार उन्नीस से बीस समाजसेवियों को सम्मानित किया गया है, क्योंकि वो खुद गुमनाम रहकर लोगों की भलाई का काम करते हैं। साथ ही एसिड अटैक पीड़ितों के लिए हौसला अफजाई के लिए पीड़ितों को भी सम्मानित किया गया।
आइए यहाँ पे किस तरह का ये कार्यक्रम है और क्या कहना चाहेंगे आज?
आ, ये ऊर्जा कर्मयोगी सम्मान जो है ये उन लोगों को सम्मान दे रहे हैं। बीस लोग चुने हैं जो ग्रास रूट लेवल पे समाज सेवा कर रहे हैं और उसके बाद सम्मान के बाद भी एक तरह से इनको सपोर्ट मिलेगा यहाँ से आ, और आगे काम करने के लिए। और एक ख़ास सेक्शन इस प्रोग्राम में ये भी है जो हमारे एसिड अटैक्स हैं आ, उसके ऊपर फोकस है और जो हमारी ये जो Yogi जी ने एक फोर्स बनाई है उसकी वजह से एसिड अटैक्स कम हो गए हैं। हमारे आ, कुछ विक्टिम्स हैं जो यहाँ पे परफॉर्मेंस करेंगे और आ, उसके ऊपर भी हम लोग एक ज़ोर देना चाहते हैं कि इस टाइप के अटैक्स नहीं हो।
महिमा चौधरी ने शहर के विकास के लिए किए जा रहे सरकार के प्रयासों को भी सराहा। उनका कहना है कि देश विदेश में प्रख्यात एम्स गोरखपुर में बनने से यहां के लोगों को भी बेहतर इलाज मिलेगा। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि मैं सात साल पहले गोरखपुर आई थी, तब से गोरखपुर में काफी बदलाव आ चुका है।
यही कि उनसे मिलने की बहुत इच्छा थी और उनका आश्रम है यहाँ, वहाँ जाना चाहूँगी। और बहुत फ़र्क आया है उनके आने से, क्राइम बहुत कम हुआ है यूपी में। एंड और क्या कहना चाहूँगी, एक बार मैं पहले आई थी गोरखपुर चुपचाप, आ, कुछ सात आठ साल पहले निरमा का शो हुआ था यहाँ पे, तो हम लोग चुपचाप शो करके गए थे। तो मैंने आपका गोरखपुर शहर पहले भी देखा हुआ है, अब भी देखा है। अभी आते हुए मैंने एम्स देखा, आ, बहुत बहुत बड़ा बन रहा है यहाँ, तो मुबारक हो, आ, इतना बड़ा इंस्टीट्यूट यहाँ पे आ रहा है जिसका इतना नाम है, देश में सबसे जाना माना इंस्टीट्यूट एम्स ही है। तो बहुत तरक्की हो गई है, हाँ तब्दीलियाँ आई हैं।
तब्दीलियाँ आई हैं।
बस ये है कि यहाँ पे क्राइम बिल्कुल ज़ीरो कर दीजिए,
महिमा चौधरी ने कहा कि हमारे देश में शुरू से ही औरतों की पूजा होती आई है, तो अगली बार जब भी आपके घर में लड़का हो तो उसे महिलाओं का सम्मान करना जरूर सिखाएं, तभी हिंदुस्तान सही मायने में हिंदुस्तान कहलाएगा। साथ ही उन्होंने एसिड अटैक के आरोपियों को कड़ी सजा देने की बात भी कही।
हमारे देश में हमेशा औरत की पूजा की गई है, इसीलिए हमारे यहाँ सिर्फ दुर्गा माँ ही नहीं, लक्ष्मी ही नहीं, पार्वती ही नहीं, कितनी सारी माएँ हैं। तो सबसे पहले जब आपके घर में लड़का हो उसको एक ही चीज़ सिखाएं और वो है एक औरत की पूजा करना। उसके बाद अपना आप आप में शक्ति आएगी, देश में शक्ति आएगी। I think जिस दिन आपने एक औरत शक्ति को रिस्पेक्ट करना सीख लिया, उस दिन ये देश देश कहलाएगा। मायने में हिंदुस्तान जो होना चाहिए वो बहुत इम्पोर्टेंट है। मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि अभी मैं एसिड विक्टिम से मिली हूँ और मैंने देखा है कि इस साल भी कम से कम पच्चीस अटैक हुए हैं, तो ये बहुत डिस्टर्बिंग चीज़ है। एंड uh, इसीलिए मैं ये कह रही हूँ कि ज़्यादातर जो एसिड अटैक्स करते हैं वो आदमी ही होते हैं। तो आदमियों को सबक सिखाने के लिए बहुत बहुत गहरा एक पनिशमेंट होना चाहिए। साथ साथ जैसे ही प्रूव होता है कि इसने एसिड अटैक किया है उसको फांसी से लटका देना चाहिए। I think ये बहुत इम्पोर्टेंट है।
महिमा चौधरी ने कार्यक्रम में सम्मानित समाज सेवियों से लोगों को प्रेरणा लेने के लिए कहा। उनका कहना है कि जिनको सब जानते हैं उन्हें कभी ना कभी सम्मान मिलता है, लेकिन इन गुमनाम हीरोज को सम्मान भी मिलना चाहिए।
जो लोग सेवा कर रहे हैं वो एक तरह से गुमनाम होते हैं एंड उनको आज सामने देखने के बाद और उनका सम्मान करने के बाद और I think लोगों को भी और फ़र्क पड़ेगा, because inspiring होती हैं ये स्टोरीज़ कि ये लोग इतना काम कर रहे हैं, और जब सामने लाते हो आप लोगों के तो लोगों को आपको खुद एहसास होता है कि हम क्या कर रहे हैं। तो I think ये बहुत इंस्पिरेशनल इवेंट है और हर साल होना चाहिए। तो मैं उनको शुभकामनाएं देना चाहूँगी कि उन्होंने इतना अच्छा टॉपिक सोचा, because जिनको हम जानते हैं, जिन हीरोज़ को, स्पोर्ट्समैन को, उनको तो ऑनर मिलता ही है और आ, लोगों की मुस्कुराहट और फैंस को देख के ही एक अलग सा एक खुशी मिलती है। लेकिन ये लोग जो समाज सेवा करते हैं, इन लोगों को कभी वो वाह वाह नहीं मिल पाती उस तरह से, और उनके लिए ये शो तैयार हुआ है और उनको सम्मान दिया जा रहा है। तो ये बहुत बढ़िया बात है और इंस्पायरिंग भी है हम सब के लिए।
महिमा चौधरी के कार्यक्रम में पहुंचने से लोगों का तो उत्साह बढ़ा ही, साथ ही महिमा खुद भी गोरखपुर आकर बेहद खुश नजर आई। इतना ही नहीं, उन्होंने सी एम Yogi से मिलने की इच्छा भी जाहिर की। पंजाब केसरी टीवी के लिए गोरखपुर से रुद्र प्रताप सिंह की रिपोर्ट।